मित्रो वीडियो में आगे जाने से पहले अपना पास सेकंड का किमती वक्त देखकर सब्सक्राइब करें अपने इस चैनल को और वैल आइकन भी रवाएं जैसे आगे आने वाले वीडियो सीधिये आपके पास पहुंच जाएं चलिए शुरू करते हैं पाठ दस दिखते हैं दश महा पाठ हा मतलब पाठ दस दस महा पाठ दस परिचाया हा मतलब परिचाय तो इस पाठ में एक दूसरे का परिचाय कराया जाएगा कोई आपके शामने व्यक्ति खड़ा होगा तो आपको उशे अपना परिचाय देना है कि आप कौन हैं? कहा कि, निवाशी हैं? तो इस प्रकार से इस पार्ठ में संसगरत में परिचा देना आपन सीखेंगे और इस पार्ठ में जो की ये पार्ठ है इसमें सश्थी बिभगती का प्रियोग किया गया है अभी तक आपने करमसह दुतिया तृतिया चतुरती पंचमी इन बिभक्तियों को पढ़ा था आज इस वीडियो में सश्थी बिभक्ति के बारे में पढ़ाएंगे शश्ठी बिभक्ति एक तो यहां जो पर ने पढ़ा था पंचमी में तो लाश्ट में ता आता था रामात और इसमें क्या आएगा रामश्य रामश्य रामयोह अलग-अलग शब्दों के अलग-अलग बिभक्तियां होती है और रामा राम रामा राम एश्ट तो ये इस प्रकार के शब्द चलेंगे ये है शष्ठी विभक्ती तो शष्ठी विभक्ती आप लोग एक बार और देख लें शष्ठी विभक्ती से कौन-कौन से रूप बनते हैं और अधिकतर शब्दों की प्रतमाशे लेकर और शब्तमी विवक्ती तक याद करने की कोशिश करें मतलब बहुत शारे शब्दों के रूप याद करने की कोशिश करें सब्द रूप याद करने की कोशिश करें चलें यहां क्लास लगी हुई है क्लास में क्या हो रहा है यह देख लेते हैं सबसे पहले बोलते हैं आचारिय उसके बाद में ग्रीस बोलता है पुना आचारिय बोलते हैं फिर कविता बोलती है और पाठ में अपने शुरू में क्या पढ़ा था कि यहां पर परिचा दिया जाएगा मतलब आप अपना परिचा किसी को कैसे देते हैं वो शिखाया आचारिय मतलब आचारिय जो हैं खड़े हुए हैं सिख्षक हैं वो कह रहे हैं क्या कह रहे हैं सरवेशाम स्वागतम सरवेशाम मतलब सभी का स्वागतम स्वागतम मतलब स्वागत है सभी का स्वागत है ममनाम अविनासह ममनाम ममनाम मतलब मेरा नाम मम मतलब क्या होता है मम मम मतलब नाम मतलब मेरा नाम क्या है अविनासह मतलब अविनाश है आप सब लोगों का जो भी नाम हो आप बोल सकते हैं जैसे किसी ने अपन से पूछा कि भवताह नाम किम जैसे ये पूछ लिया किसी ने भवताह नाम किम यहां सिक्षक जो थे सिक्षक ने कहा सर्वेशाम स्वागतम आप सभी का स्वागत है मम नाम अभीनाशा है मेरा नाम अभीनाशा है भवता नाम किम आपका नाम क्या है तो आपको क्या बूला है देखें ग्रीश खड़ा होता है और ग्रीश खड़ा होके क्या बोलता है मम नाम ग्रीशह मम नाम ग्रीशह मतलब मेरा नाम ग्रीश है मम मतलब होता है मेरा और नाम मतलब होता है नाम तो एक जो बच्चा खड़ा होता है वो क्या बोलता है मेरा नाम ग्रीश है ग्रीज खड़ा होके बोलता है अब आप लोगों शे आप लोग अपने से लगा ले यदि इसी प्रकार से आप लोगों शे भी कोई प्रशन पूछे और प्रशन में पूछे कि भवताह नाम किम आपका नाम क्या है भवताह मतलब होता है आपका कि मतलब होता है क्या तो आपका नाम क्या है तो आपको क्या बोला है मम नाम गिरी शह या फर मम नाम अवी नाश शह मम नाम पंका जह मम नाम अवी शेका आपका जो नाम है वो आप यहां लगा सकते हैं तो आप संस्क्रित में आज आपने यहां क्या शीखा अपना नाम बताना किशी को अपना नाम बताना है संस्क्रित में किसी ना आप से पूछा आपका नाम क्या है तो आपने संस्क्रित में बोल दिया मम नाम ऐसा डेड़ डेस मतलब मम नाम यह आप अपना नाम ले सकते हैं मम नाम के बाद में आगे आचार्या हा आचार्या बोलते हैं पुनहा भवत्याह नाम किम अब किशी लड़की को खड़ा करते हैं भवत्याह दिया है ना तो भवत्याह जो सब्द है यह इस्त्री लिंग का है इस्त्री लिंग में प्रियुक किया है आचार्या ने यहां भवत भवत्याह नाम किम आचार्य आप आचार्य बोलते हैं कि भवत्याह नाम किम एक लड़की को खड़ा करके अब वो लड़की क्या बोलती है कवीता क्या बोलती है ममनाम कवीता यहां तो था लड़कों का तो लड़के क्या बोलेंगे ममनाम जो भी हो आपका वो नाम और यहां आगे पुनाह आचार्य बोलते हैं गिरीश तव परिवारस्य परिचयम बद गिरीश तव तव मतलब तुम अपने परिवारस्य परिवार का परिचयम परिचय वद वद मतलब बोलो क्या कह रहे हैं आचार गिरीश तुम अपने परिवार का परिचाय बोलो या अपने परिवार का परिचाय बताओ आचार कह रहे हैं अब गिरीश बोलता है मम जनन्याह नाम अंजना मम मतलब मेरी जनन्याह मतलब माता का नाम मतलब नाम अंजना मतलब अंजना तो मेरी माता का नाम अंजना है जनकस्या नाम राकेशह जनकस्या नाम जनक मतलब होते हैं पिता तो पिता का नाम क्या है राकेश है माता का नाम अंजना है और जनक मतलब होते हैं पिता, जनक का अर्थ क्या होता है? तो पिता का नाम क्या है? अगरजस नाम अवधेशह अगरज़स, अगरजस से मतलब अगरजका यहांपर शश्ठी भिवख्ती का प्रियोग होगा तो लाश्ट में जो पुलिंग सब्द रहेगा उसके बाद सिया सब्द आएगा तो इसका अर्थ क्या होगा का की और के का की और के सब्द लगाना है अग्रजश्य नाम अवधेशा अग्रज मतलब होता है बड़ा भाई तो अग्रज का नाम क्या है अवधेश है अनुजश्य नाम ससांका अनुज जो अनुजश्य अनुजश्य मतलब होता है छोटा भाई तो अनुज यहां शब्द कौन सा है अनुज शब्द है अनुज मतलब होता है छोटा भाई, अनुज मतलब छोटा भाई, तो छोटे भाई का नाम सशांका है, मतलब सशांक है, भगिन्याह नाम मालिनी, भगिन्याह मतलब बहिन का नाम, नाम मतलब नाम भगिन्याह मतलब होता है बहिन, तो भगिनी सब्द जो है भगिनी, भगिनी म मतलब होता है बहिन, तो बहिन का नाम क्या है, मालिनी, मातुलश्य नाम आनन्दह, आगे क्या कहा, मातुलश्य नाम आनन्दह, मातुल क्या कहलाती है, मामा, तो मामा का नाम आनन्दह, आनन्दह मतलब आनन्दह, मामा का नाम आनन्दह, आचार्या, आचारे पुना बोलते हैं परिचायम कथा है कभीतेOM मतलब कभीता मतलब तव मतलब तुम अपने क्या करे हैं कभीते, ही कभीता यहां संबोधन के लिए एक यह लगा हुआ है मतलब यह होते है ना जो बहुत सारे हुरे हश इस प्रकार से किसी को बुलाना हो आश्चार या बुधक यह शब्द इस प्रकार के तो यह चिन्ह लगाया जाता है क्या कहा शंबोधन के लिए होते है कवीते कवीते मतलब कवीता तौविद्याले तो विद्यालायश परिचायम कथाय तुम अपने विद्यालायश परिचाय बताओ कथाय कथाय मतलब कहो परिचायम मतलब परिचाय विद्यालायश मतलब विद्यालायश कभीता बोलती है अगले आगे कभीता क्या बोलती है मम विद्यालयश्य नाम स्वामी विवेकानंद विद्यालयः मम मतलब मेरे विद्यालयश्य विद्यालयश्य मतलब विद्यालय का नाम मतलब नाम स्वामी विवेकानंद विद्यालयः स्वामी विवेकानंद विद्यालय अस्ती मतलब है मतलब मेरे विद्यालाय का नाम स्वामी विवेकानंद विद्यालाय है आयम नंगरश्य मध्य इस्थिताह अस्ती आयम मतलब यह विद्यालाय के लिए कह रहा है आयम नंगरश्य मध्य इस्थिताह अस्ती यह Nagar के मध्य में स्थिता हा मतलब स्थित मतलब है तो जो मेरा विद्याला है मौन अगर के बीच में मतलब इस के पुरुताहा ध्यान से एक एक चीज यहां पर बताई गयी है वो आपको ध्यान पूर्वक देखना है एक तो क्या कहा नगर के बीच में है अब आगे क्या कह रहा है एतस्य पुरुताह उद्यानम अस्ती तो एतस्य मतलब क्या होता है इसके पुरुताह पुरुताह मतलब आगे एतस्य पुरुताह पुरुताह मतलब आगे उद्यानम उद्यान बगीचा अस्ती मतलब है और हमारे विद्याले के आगे एक बगीचा है प्रष्ठताह क्रिडांगणम अस्ति प्रष्ठताह प्रष्ठताह मतलब पीछे की ओर ये विद्यालय बना हुआ है उश्का और विद्यालय में क्या है आगे की ओर तो एक बगीचा है आगे की ओर यहां बगीचा है पेड़ लगे हुए हैं बहुत सारे और पीछे क्या है क्रिडांगनम क्रिडांगनम मतलब खेल का मैदान है यहां यह श्टंप गड़े हुए है पूरे और यह खेल का मैदान यहां बना हुआ है यह खेल का मैदान है यहां बच्चे खेल रहे हैं यह वाला तो इस प्रकार से यह आगे का भाग है और यह पीछे का भाग है आगे चलते हैं क्रिडांगणश्य बामतह मंद्रेस्तह अब क्या कह दिया क्रिडांगणश्य मतलब क्रिडांगणश्य मतलब होता है खेल का मैदान तो खेल के मैदाने के बामतह बामतह मतलब बाईयोर मंद्रे मंद्रेश्तह अब देखें यहां मंद्रेश अब दे दिया तो मंदरे में मतलब दो मंदर होंगे तो क्या कहेंगे क्लिडांगण शे बामता है मतलब क्लिडांगण के खेले के मैदान के बाईयोर मंदरे इस तह मंदर है दक्षन तह भाबनानी दक्षन तह एक होता है बामता है एक होता है दक्षन तह बाया हाथ और दाया होत होता है जैसे उल्टा और सीधा तो दक्षण तह दक्षण तह मतलब दक्षण की ओर भवनानी भवनानी मतलब भवन एक भवन होता तो केवल भवन सब्द लिखते लेकिन भवनानी दिया है तो बहुत शारे भवन है संती मतलब हैं डक्षणतह भवनानी संती आगे क्या कहा आचार्या आचार्या बोलते हैं गिरीसह शष्ठ वर्गश्य संस्कृत पुस्ताकम आनय आचार्या बोलते हैं गिरीश सष्ठ वर्गश्य कक्षा छटवी की वर्ग मतलब होता है वर्ग जैसे किलास ये भी अपन समझ सकते हैं तो क् चटवी वर्ग मतलब कक्षा चटवी कक्षा की संस्कृत मतलब संस्कृत की पुस्तकम पुस्तक या बुक भी बोल सकते हैं पुस्तक आने मतलब लाओ गिरीस संस्कृत कक्षा की जो की छटवी क्लास की पुस्तक लाओ संस्कृत भाशायाह पदानी मधुरानी संती संस्कृत भाशायाह मतलब संस्कृत भाशा के भाशायाह सब्द दिया है तो यहाँ पूरा मैंने पहले भी आपको बताया था कि शब जगह शष्ठी विवक्ती का प्रियोग आपको अधिकतर देखना को मिलेगा क्योंकि यहां शष्ठी विवक्ती का शिखाया गया है संस्कृत अश्य यहां थे अपन कहां थे संस्कृत भाशायाह पदानी मधुरानी संती संस्कृत भाशा के पदानी पदानी मतलब पद मधुरानी मतलब मधुर संती मतलब है संस्क्रत भाषा के पद बहुत मधुर है एशा वेदा नाम उपनिशदाम साश्त्रा नाम च भाषा अस्ति एशा एशा मतलब यह एशा क्यों दिया क्योंकि स्ट्रिलेंग है न संस्क्रत शंस्क्रत एक भाषा है स्ट्रिलेंग सब्द है तो क्या कहेंगे एशा वेदा नाम बेदों की उपनिशदाम उपनिशदों की सास्त्रा नाम सास्त्रों की च और भाशा भाशा अस्ति मतलब है अब इसको पूरा देखेंगे पूरा क्या बोलेंगे तो एह बेदों की उपनिशदों की और सास्त्रों की भाशा है रामायड महाभारत योह कथा संस्कृते लिखिताह अस्ती रामायड और महाभारत की कथा संस्कृते मतलब संस्कृत में यहां सब्तमी विभक्ती का एक बचन है यह तो संस्कृत में लिखिता मतलब लिखी गई अस्ती मतलब है रामायड और महाभारत कथा संस्कृत में लिखी गई है आगे क्या कह रहे हैं चात्र बोलते हैं महोदय संस्कृत भासायाह पठने अस्माकमरुचियस्ती महोदय आचारे जी शिक्षक महोदय सर जी ऐसा भी बोल सकते हैं तो महोदय संस्कृत भाषा भाषा या संस्कृत भाषा में या पर संस्कृत भाषा के याह दिया है ना तो शश्ठी भी वक्ती आएगी तो काकी के संस्कृत भाषा को पठने पढ़ने में अस्मा कम हमारी रुची ही रुची अस्ती मतलब है महुदय संस्कत भासा को पढ़ने में हमारी रुची है वयम एतश्याह अध्यानम इक्षा महा वयम सब्द यहां पर दिया हुआ है तो इक्षा महा प्रयोक किया जाएगा वयम मतलब होता है हम सब हम सब एतस्याह एतस्याह मतलब इस तो इस तश्याह का श्याह संस्कृत श्याह मतलब संस्कृत भाशा के अध्यनम इक्षामा हा मतलब हम सब लोग संस्कृत भाशा को पढ़ने की इक्षा रखते हैं आचार्या आचार्या बोलते हैं आम सर्वेशाम सश्याराम इक्षानुशारम संस्कृतम पाठयामी क्या कह रहे हैं आचारे सरवेशाम आम मतलब होता है हाँ सरवेशाम सरवेशाम मतलब सभी सिस्याणाम मतलब सिस्यों की इक्षानुशारम इक्षा के अनुशार इक्षा धन अनुशार सब्द निकलेगे यहाँ दो सब्द होंगे एक पहला शब्द क्या होगा इक्षा होगा और दूसरा सब्द जो रहेगा वो अनुसार रहेगा तो इक्षानुसार संस्कृतम संस्कृतम मतलब संस्कृत पाथयामी मतलब पढ़ाऊंगा तो क्या कह रहे हैं यहां पर या पढ़ाता हूँ पाथयामी मतलब पढ़ाता हूँ तो आम, सरवेशाम, शिश्याणाम, इक्षानुसारम संस्कृतम पाथ है आमी, सहां सभी चात्रों की इक्षा के अनुसार पाथ पढ़ाँगा, संस्कृत का पाथ पढ़ाँगा अग एक शलोक दिया है ताराणाम भूशनम चंद्रह नारीडाम भूशनम पतिही प्रथव्याह भूशनम राजा विद्या शर्वश्य भूशनम कैसे पढ़ेंगे इसको ताराणाम भूशनम चंद्रह नारीडाम भूशनम पतिही प्रथव्याह भूशनम राजा विद्याशर्वश्य भूशनम ऐसा पढ़ना है इसको ताराणाम भूशनम चंद्रह ताराणाम ताराणाम मतलब राम है बहुत शारे तारे हैं मतलब तो तारों का यहां पर का की के आएगा क्यों कोई राम लिखा हुआ है तो शष्ठी भिवक्ती का प्रयुक किया जाएगा तो क्या कहेंगे ताराराम भूशणम चंद्रहा भूशणम मतलब आभूशण चंद्रह मतलब चंद्र तो तारों का आभूशन चंद्र है इस्त्रिडाम आभूशनम पती इस्त्रिडाम मतलब इस्त्रियों का भूशनम मतलब आभूशन पती है इस्त्रियों का आभूशन पती है पृथिब्याह भूशनम राजा पृथिब्याह मतलब पृथवी का भूशनम मतलब आभूशन राजा मतलब राजा और विद्या सरवश भूशनम जो विद्या है वह सभी का आभूशन है विद्या अभी अपने इसके पहले विद्या रूपी धन के बारे में भी पढ़ा था और यहां इस श्लोक में अपने विद्या रूपी आभूशन के बारे में भी पढ़ लिया मतलब विद्या संसार में शफशे श्रिष्ठ बस्तू है जितना भी आप लोगों को शमय मिले जब भी शमय मिले और जहां कुछ शीखने को मिले तो आप लोग वहां शीखा करें क्योंकि विद्या आजन बहुत आवशक है और यह यहां ही नहीं आप कहीं भी जाएंगे वहां आपको काम में आएगी कई लोग आप शेप पूछेंगे कि आपने कहां तक पढ़ाई की है और यदि आपने यहां तक पढ़ा है तो आपको क्या-क्या आता है और आप किशी की शमश्या को किसी की शमश्या का शमाधान कर देंगे तो वह शमझेगा कि हाँ आपने कुछ सीखा है आप ग्यानवान है कई लोग आपके शामने जुकेंगे आपकी बात सुनेंगे आपकी बात को मानेंगे इसलिए हमें बिद्या का अर्जन करना है यहां सब्दों के अर्थ दिये हुए है परिवारस्य मतलब परिवारका क्योंकि यहां श्या दिया हुआ है न तो शष्ठी बवक्ती होगी काकी के आएगा जनन्याह माता का जनकश यहां भी श्या है पिता का अग्रजश यहां भी श्या है बड़े भाई का अनुझस्य छोटे भाई का मातुलश मामा का श्या दिया हुआ है किरांगडश खेलके मैदान का तारा नाम तारों का यहां भी बहु बचन है नारी नाम नारियों का सरवस्य सभी का प्रश्ठ ताह पीछे दक्षण ताह दाई योर दक्षण ताह दाई योर आगे क्या दिया हुआ है क्रिडांगडश यहां भी श्या है इसलिए खेलका मैदान क्रिडांगन मतलब क्या होता है खेल का मैदान मैंने पहले भी बताया था क्रिडांग जो है वो खेल का मैदान है क्रिडांगन आगे क्या कहा भूशन भूशन मतलब होता है आभूशन पृथिव्याह मतलब भूमी का पुरताह पुरताह मतलब आगे बामतह मतलब बाइयूर इस प्रकार से आगे अब प्रशन उत्तर दिये हुए हैं करम शाह तो आप लोगों को प्रशन उत्तर के लिए अलक्षे वीडियो मेंने कहा ही है कि जब ये पाँच पूरे हो जाएंगे तो अलक्षे वीडियो रहेंगे अब आपको यहां इन पाँच प्रशनों के चलें उत्तर देना है आपने ये पाँच पूरा पढ़ा है तो चेक कर लेते हैं आप से कुछ बनेगा की नहीं चंद्रह काशाम भूशनम अस्ती चंद्रह मतलब चंद्रमा काशाम मतलब किन का भूशनम मतलब अभूशन है चंद्रमा किन का भूशन है बताना है चंद्रमा किन का भूशन है तो चंद्रमा जो है वह तारों का भूशन है या चंद्रह काशाम भूशनम पूरा एक बार देख लेते हैं चंद्रमा किन का गहना है तो चंद्रमा तारों का गहना है आगे संस्कृत अश्य पठने केशाम केशाम रुची ही अस्ती संस्कृत को पढ़ने की किन की रुची है तो बच्चे सारे बोलते हैं न की हमारी रुची है तो संस्कृत को पढ़ने की छात्रों की रुची है आवधेश जो है वो किसका अग्रज है किसका बड़ा भाई है आवधेश तो ग्रीस का बड़ा भाई है आगे क्या कहा विद्यालयस्य पुरुताह किम विद्यालयके पुरुताह पुरुताह मतलब होता है सामने विद्याला के सामने क्या है बताना है आप लोगों को और दो चीज़ थी ना विद्याला के सामने भी कुछ था और पीछे भी कुछ था तो विद्याला के सामने तो क्या था बगीचा था उद्यानम देखें और एक चीज़ और यहां पर लिखी हुई है कस्य पुरुताह उद्यानमस्ती पहले प्रश्ण ध्यान से देख लेते हैं एक बार कस्य पुरुताह उद्यानमस्ती किसके पीछे उद्यान है तो उद्यान किसके पीछे था विद्याले के पीछे था तो उत्परम विद्याले आएगा भवत्यानाम किम भवत्या नाम किम, पूछा था कि आपका नाम क्या है, या भवत्या, या भवत्या, तो इस त्री लिंग में हैं, तो बताना है, पुल लिंग में हैं, तो बताना है, मेरा नाम ये ये है, जो भी हो आपका नाम, अब आगे शश्ठी विभक्ति, योजय योजय इत्वा, रिक् से आपका ध्यन और बढ़िया हो जाए